चाहे बाहर बैठे हुए ये जो लोग हैं ना सारे, चाहे जावेद अख्तर से लेके स्वरा भास्कर से लेकर के और न जाने कौन कौन से ये लोग हैं, लगातार बोले इनोसेंट छोटा सा बच्चा बेचारा, ए राम, पता नहीं मतलब दूध की बोतल मुंह में लगाई थी और पता नहीं किसने उसमें थोड़ी सी ये डाल दी है दो घूंट ज़िंदगी के और उसने पी लिए तो बच्चे को बेचारे को फंसा दिया गया। वो बच्चे ने, उस बच्चे ने स्वीकार किया और पंचनामे में है ये बात, पंचनामे में लिखी हुई है कि वो नशे की गिरफ्त में था, तो उसका इसलिए रूम वगैरह सब कुछ सर्च किया गया है। और उसके साथ साथ ही कल अनन्या के घर में भी सर्च हुआ है, उस वहाँ से उसके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो थे वो अपनी पोजीशन में लिए हैं। और अभी बहुत लोगों की वैसे बाय the way रातों की नींद हराम हो रखी है क्योंकि बहुत सारे नाम हैं। अभी तो ये एक एक नाम हमारे सामने आया है और ये भी टाइम के साथ आया है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन का दायरा बढ़ेगा, जो NCB बढ़ा रही है, उससे आप देखिएगा आगे ये बहुत बड़ी खेल कहानी होनी चाहिए। स्वच्छ Bollywood अभियान जो चला है, उड़ता Bollywood से Bollywood से धरती पर लाने वाले Bollywood का जो अभियान चला है, ये सुशांत सिंह राजपूत की रहस्यमयी मृत्यु के बाद ही हुआ है। और मैं बार बार ये बोलती हूँ कि सुशांत तुम्हारा ये बलिदान याद रखेगा हिंदुस्तान, ये जाया नहीं जाएगा, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत को अभी न्याय मिलना बाकी है और ऊपर बैठी हुई उसकी आत्मा कहीं ना कहीं खुश ज़रूर होती होगी कि ये वो लोग हैं जिनके साथ मैंने दिन रात काम किया, लेकिन ये कभी मेरे साथ आकर के खड़े नहीं हुए। लेकिन एक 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 व्यक्ति, एक लड़का, एक युवा जब नशा करता हुआ और नशे का काम करता हुआ पकड़ा गया तो सारे के सारे लोग लामबंद हो गए। लेकिन कोई बात नहीं है, उसकी कोई हमें हमें ना सुशांत को ना देश की जनता को उसकी ज़रूरत है। और कल भी अब 26 तारीख के लिए सेशंस कोर्ट ने तो 30 तक के लिए उसको जमानत देने से मना कर दिया, लेकिन 26 तारीख के लिए केस लंबित जैसे ही हुआ तो तुरंत शाहरुख खान पहुंच गए कहाँ, ऑर्थर रोड जेल में। ऑर्थर रोड जेल में मिलने के जो मायने मुझे लगते हैं दो तीन हैं। पहला तो ये कि भाई कई लोगों को ये लगता होगा कि यार ये हो भी सकता है अपने बेटे को हिम्मत देने बोला होगा कि तू चिंता मत कर, तेरा बाप है। हालांकि अभी ये पता लग गया कि शाहरुख खान की सारी की सारी जो वो थी ना मनी और मसल पार, वो धरी की धरी कानून के आगे रह गई है। ये मतलब ये सोचना कि कानून को हम खरीद सकते हैं, हम देश से ऊपर हैं, विधान संविधान से ऊपर हैं, ये जो सोचती है धरी की धरी रह गई है। और देश की जनता को भी ये समझ में आ रहा है इस वक्त कि नहीं, किसी का भी बेटा हो, किसी का भी बेटा हो, कितनी भी मनी मसल पार हो, कितना भी बैकिंग हो, अगर आप गलत हो तो ये भाई नया भारत है, यहाँ सज़ा मिलनी तय है। अगर गलत करोगे, इलीगल काम करोगे तो सज़ा मिलनी तय है। तो वो अपने बेटे को यही बोलने गए थे, फिर भी वो हिम्मत बैठाने गए थे कि भाई मैं हूँ, तू चिंता मत कर। पर मेरे हिसाब से मुझे लगता है ये पूछने गए थे, अरे भैया ये तो बता दे कि तेरी चैट्स में लिखा हुआ क्या है, ऐसी क्या कहानी कर दी तूने, ऐसा क्या चैट्स में लिखा हुआ है जिनको देख के सबके होश फाख्ता हो जाते हैं और तेरी तो बेल ही नहीं हो पा रही है, ऐसा कौन सा खेल है मुझे बता दे, मैं ताकि वकीलों को बताऊं ताकि आगे 26 तारीख को तेरे को बेल मिल जाए। लेकिन उसके बाद मज़ेदार कहानी ये हुई कि बेटे से मिलकर के वो बढ़िया गए थे।
चश्मा लगा करके उसके बाद जैसे ही घर पहुंचे, घर में वो मन्नत में जन्नत में आराम से बैठे थे, वहां पहुंच गई NCB और NCB ने वहां भी कल छापा मार दिया और AryanKhan के रूम को पूरी तरीके से चेक किया। और शाहरुख खान की जो मैनेजर है पूजा, पूजा ददलानी, जिसको भारतवर्ष ने लगातार देखा होगा, वो ही कोर्ट में जा रही थी, वही जेल में जा रही थी मिलने के लिए। पूजा ददलानी को भी कल नोटिस दिया है NCB ने और नोटिस सर्व करने के बाद पूजा ददलानी से ये कहा गया है उस नोटिस में कि भाई इसके जितने भी मेडिकल पेपर्स हैं, जितनी भी इसकी मेडिकल हिस्ट्री आप तक की, वो पेपर जरा हमें दीजिए, क्योंकि खुद से आर्यन ने ये बात मानी कि मैं ड्रग्स की गिरफ्त में था। चाहे बाहर बैठे हुए ये जो लोग हैं ना सारे, चाहे जावेद अख्तर से लेके स्वरा भास्कर से लेकर के और न जाने कौन कौन से ये लोग हैं, लगातार बोले इनोसेंट छोटा सा बच्चा बेचारा, ए राम, पता नहीं मतलब दूध की बोतल मुंह में लगाई थी और पता नहीं किसने उसमें थोड़ी सी ये डाल दी है, दो घूंट जिंदगी के, और उसने पी लिया तो बच्चे को बेचारे को फंसा दिया गया। वो बच्चे ने, उस बच्चे ने स्वीकार किया और पंचनामे में है ये बात, पंचनामे में लिखी हुई है कि वो नशे की गिरफ्त में था, तो उसका इसलिए रूम वगैरह सब कुछ सर्च किया गया है। और उसके साथ साथ ही कल अनन्या के घर में भी सर्च हुआ है, उस वहाँ से उसके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो थे वो अपनी पोजीशन में लिए हैं। और अभी बहुत लोगों की वैसे बाय the way रातों की नींद हराम हो रखी है, क्योंकि बहुत सारे नाम हैं। अभी तो ये एक, एक नाम हमारे सामने आया है और ये भी टाइम के साथ आया है, लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे इन्वेस्टिगेशन का दायरा बढ़ेगा, जो NCB बढ़ा रही है, उससे आप देखिएगा आगे ये बहुत बड़ी खेल कहानी होनी चाहिए। मैं एक बार फिर से भारत को याद दिला देना चाहती हूँ कि जब ये गिरफ्तारियां हुई थी, डिटेंशन हुआ था, उस वक्त मिस्टर प्रधान ने ये बात साफ कर दी थी कि इसको आप सिर्फ ये मत लीजिए कि ये सिर्फ एक ड्रग्स की पार्टी क्रूज में हो रही थी और उसमें कुछ ड्रग्स जो कंज्यूम करते हैं उन लोगों को पकड़ा गया है। नहीं, ऐसा नहीं है। इसके जो कनेक्शन है वो इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल के साथ हैं और ड्रग पेडलर्स के साथ हैं। ये बहुत बड़ी कहानी है। उसके बाद ही इम्तियाज़ खत्री को बुला करके तीन बार पूछताछ की गई है। ये भी एक अपने में एक बहुत बड़ा इतिहास है। मतलब इंटरटेनर्स इम्तियाज़ खत्री, ये सारे के सारे लोगों पर किसी की भी आज तक मुंबई के अंदर हाथ डालने की हिम्मत नहीं हुई है। ये जो बड़े-बड़े महाविनाश वसूली अघाड़ी सरकार के नेता बाहर निकल करके आ रहे हैं ना और इन लोगों को बचा रहे हैं, इनसे ये पूछना चाहिए कि आपका इनके साथ रिश्ता क्या है, ऐसी क्या तकलीफ आप लोगों को हो रही है कि छापा उनके घर में पड़ रहा है, गिरफ्तारियां किसी और के घर से हो रही हैं, समन किसी और के घर जा रहा है, लेकिन डर थरथराहट यहाँ सरकार में बैठे हुए नेताओं को हो रही है और टेंशन इन लोगों को हो रही है, रातों की नींद इनकी हराम हो रही है। क्यों भैया, सांच को आंच किस बात की, किस बात का डर है? मैं तो कहती हूँ अगर मैं वहां की मुख्यमंत्री होती, मैं कहती हाँ भाई आओ प्लीज करो इस मेनस को साफ, मैं आपके साथ खड़ी हूँ, बिल्कुल कीजिए, मुझे अपने युवा बचाने हैं, मुझे स्वच्छ महाराष्ट्र चाहिए। उसमें आप ये ये बातें करेंगे, विजयदशमी के दिन मुख्यमंत्री साहब एक भाषण देंगे, अपने लोगों को एड्रेस करेंगे और उसके बाद बोलेंगे कि कौन सी बड़ी बात कर दी, ये तो इसलिए पकड़ रहे हैं स्टार किड्स को क्योंकि इनको इनको फेम चाहिए। आप सोचो, मतलब इस, ये ये सारी तमाम जो बातें हिंदुस्तान, ये मैं आप लोगों को हमेशा याद दिलाती रहूंगी, क्योंकि ये वो बातें हैं जिनसे ये पता चलता है कि कहीं कुछ गड़बड़ है दया, और बहुत कुछ गड़बड़ है।
सुशांत के मौत, सुशांत सिंह राजपूत के मौत और हत्या के बाद ये NCB की जो एक्शन स्टार्ट हुई थी Bollywood के ऊपर, जो ड्रग्स के खिलाफ युद्ध स्टार्ट हुआ था, तो जिस तरीके से Bollywood के काली करतूतों की परतें एक के बाद एक खुल रही हैं, हवाला और पॉर्न मूवीज़, ड्रग्स, तो आपको लगता है कि ये सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ मिलेगा, उनके परिवार, उनके फैंस को इंसाफ मिलेगा?
बिल्कुल डेफिनेटली मिलेगा और उस उस कड़ी में तो मैं भी आती हूँ, क्योंकि सुशांत के फैंस को extended family of Sushant Singh Rajput बोलना मैंने आरंभ किया और ये लड़ाई हम लड़ रहे हैं, डे वन से लड़ रहे हैं। और ये जो पूरी जो सफाई स्वच्छ Bollywood अभियान जो चला है, उड़ता Bollywood से Bollywood से धरती पर लाने वाले Bollywood का जो अभियान चला है, ये सुशांत सिंह राजपूत की रहस्यमयी मृत्यु के बाद ही हुआ है। और मैं बार बार ये बोलती हूँ कि सुशांत तुम्हारा ये बलिदान याद रखेगा हिंदुस्तान, ये जाया नहीं जाएगा, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत को अभी न्याय मिलना बाकी है और ऊपर बैठी हुई उसकी आत्मा कहीं ना कहीं खुश ज़रूर होती होगी कि ये वो लोग हैं जिनके साथ मैंने दिन रात काम किया, लेकिन ये कभी मेरे साथ आकर के खड़े नहीं हुए। लेकिन एक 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 व्यक्ति, एक लड़का, एक युवा जब नशा करता हुआ और नशे का काम करता हुआ पकड़ा गया तो सारे के सारे लोग लामबंद हो गए। लेकिन कोई बात नहीं है, उसकी कोई हमें हमें ना सुशांत को ना देश की जनता को उसकी ज़रूरत है। सुशांत के साथ सुशांत का बहुत बड़ा परिवार है और ये जो क्लीन और जो नशा मुक्त भारत की जो युद्ध शुरू हुआ है ना, ये सुशांत की मृत्यु के बाद डेफिनेटली शुरू हुआ है, क्योंकि उसके बाद ही सारी चैट्स निकल करके बाहर आई, उसके बाद इम्तियाज़ खत्री का नाम निकलना शुरू हुआ, उसके बाद ये जो Bollywood के बड़े बड़े लोग हैं इनकी व्हाट्सएप चैट्स निकली, इनके सम्मन हुए, कुछ गिरफ्तारियाँ हुई, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई कि उसके बाद पहली बार एक एक जो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है जिसको एक अभेद किला बोला जाता था, मतलब ऐसे चारों तरफ से वो बंधे हुए रहते थे, कोई उस किले को भेद नहीं पाता था, वो किला समीर वानखेड़े ने भेद दिया और उसके बाद उस किले में से निकाल निकाल करके वो लोग बाहर निकाल के वो आए जो गलती पर थे। तो सुशांत सिंह राजपूत की लड़ाई जारी है, सुशांत सिंह राजपूत को डेफिनेटली न्याय मिलेगा। और मैं एक चीज़ और बोल देना चाहती हूँ जो मैं बहुत समय पहले से बोल रही हूँ और प्रॉबेबली अकेली बोलती आई और बोलती रहूंगी कि याद रखिएगा हिंदुस्तान, जब सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु के सच निकल करके आएंगे वो बहुत चौंकाने वाले होंगे। और सुशांत सिंह राजपूत की जो ये रहस्यमयी मृत्यु है उसका लेना देना कनेक्शन हंड्रेड परसेंट क्या थाउजेंड परसेंट नारकोटिक्स से है। ये बात से मैं पूरी तरीके से कन्विंस्ड हूँ और इसलिए कन्विंस नहीं हूँ कि मुझे कोई कंस्पिरेसी थ्योरी करनी है, नहीं, पूरा जो मैं इस केस को डे वन से देख रही हूँ उसको स्टडी करके, एनालाइज करके, पूरे विश्वास के साथ और पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं ये बात बोल रही हूँ। और मैं ये भी जानती हूँ कि जिन जिन लोगों ने सुशांत के साथ गलत किया है उनको सज़ा ज़रूर मिलेगी। ये सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं, इंटरकनेक्टेड हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई टू वेज नहीं है। और दूसरी बात, एक बात और साफ कर देना चाहती हूँ, जिन लोगों को ये गलतफहमी है कि हम पूरे इंटरटेनमेंट इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के खिलाफ हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपके बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री कुछ लोगों की नहीं है जो इसको अपनी बपौती समझते हैं, उनकी नहीं है भैया, हमारी है, हमारे देश की, हम टैक्स पेयर के पैसों से चलती है, इनके घर भी हम टैक्स पेयर के पैसों से चलते हैं। तो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री पूरी खराब है ऐसा नहीं है। आफ्टर ऑल हमारे घरों से भी वहाँ पर बच्चे गए हुए हैं। लेकिन हाँ, कुछ जो सेल्फ प्रोक्लेम्ड कस्टोडियंस हैं वो गलत थे, वो गलत हैं, ब्लैक शीप्स वो गलत हैं और उनके बारे में बात भी की जाएगी, उनको expose भी किया जाएगा, उनके खिलाफ खड़ा भी हुआ जाएगा। अगर वो ट्रोल भी करें तो करते रहें, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जो सच है वो डेफिनेटली बोला जाएगा और न्याय हर जगह होगा, चाहे वो सुशांत का न्याय हो, चाहे वो ड्रग्स मैनेस ख़त्म करने का न्याय हो। जिस तरीके से इन लोगों ने पूरा रैकेट अपना खड़ा करके रखा हुआ है, मतलब क्या नहीं होता है वहाँ पर, हर एक्टिविटी जिसका आप नाम ले लो वो वहाँ पर है। लेकिन ये जो नार्कोटिज्म का, नारकोटिक्स का जो टेररिज्म है, नारकोटिक्स आतंकवाद, इस आतंकवाद को ख़त्म करना और नारकोटिक्स के जो ये आतंकवादी बैठे हुए हैं इनको ख़त्म करना इस वक्त की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। कई लोग बोलते हैं कि why entertainment industry, why Mumbai, क्योंकि मुंबई में ये बहुत ज़्यादा मात्रा में, बाकी जगह जहाँ है वहाँ भी ख़त्म होना चाहिए, लेकिन इस वक्त की जो मेन जो फोकस है वो वहाँ पर है, क्योंकि वहाँ पर जो ये बच्चे हैं, AryanKhan, शाहरुख खान, इनको लोग आइडियलाइज करते हैं। अब धुआं उड़ाते हुए देखेंगे तो उनको लगेगा यही लाइफस्टाइल है, नशा करो, नशा is so cool. तो इसलिए इसको ख़त्म करना और इसको बंद करना हमारी जिम्मेदारी है और हम इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी के साथ खड़े हैं, मिस्टर समीर वानखेड़े के साथ खड़े हैं और वो तमाम लोग जो बार बार गलत बयानबाजी कर रहे हैं, चाहे वो नेता हैं और चाहे वो अभिनेता हैं, उनको ये समझ जाना चाहिए कि देश की जनता से ऊपर, देश के संविधान, कानून और विधान से ऊपर कोई नहीं है। वो जिस भी तरीके की कंस्पिरेसी थ्योरी करने की कोशिश करें वो नहीं हिला सकते। अगर इस देश में ऐसे भ्रष्ट नेता भी हैं जो अभी हमको देखने को मिल रहे हैं शिवसेना और NCB के अंदर, तो फिर हमारे देश के अंदर समीर वानखेड़े भी है।